नरेंदर मोधी भाषण में क्या बोलते हैं? हमारे देश में, इतिहास में बहुत बड़ा साइंस था और वो साइंस प्लास्टिक सरजरी का भी था और उसका उधारन दिया गणेश कि कैसे हाथी का सिर काट करके बच्चे के उपर लगा दिया यह हमारे बड़े बड़े डॉक्टर लोगों ने करके दिखाया भारत का प्राइम मिनिस्टर बोल रहा है? वो ले कौरो सौथ, वन हंड़ेट, कौरो पांड़ो कौरो लोग सौथ, कैसे होगे सौथ? वले स्टेम सेल रिसर्च था, स्टेम सेल रिसर्च इतना जूट, इतना पाखंड, अंदविश्वास भारत का प्रधान मंत्री उसका प्रचार कर रहा है किस्छे देश रसातल में जाएगा जब आप जाते हैं नेपाल, एस प्राइम मिनिस्टर आप दो घंटे तक मंदिर के अंदर पशुपतिनाथ मंदिर के अंदर घुस करके पूजा करते हैं, ऐसा सब डाल करके माला, फाला, क्रिपुंड तुमको पंडागिरी करना है तो जाओ वहाँ पंडागिरी करो प्राइम मिनिस्टर के कुर्ची पर बैठ करके की भावना और स्पिरिट के खिलाफ है मैंने उसके खिलाफ स्टेट्मेंट दिया देरादून में प्रेस कांफिंस करके मैंने कंडेम किया इसको मैंने कश्मीर में, शीनगर में खड़े हो करके कहा अमरनाथ, अमरनाथ, बहुत बड़ा तीर थी आतरा जाता है आपके इदर सबरी मला वा ले जाते हैं ने, सबरी मला, ऐयपपा, ऐयपपा ये भी अंदविश्वास है, सारा का सारा ये तिरुपती भी अंदविश्वास है और ये अमरनाथ भी अंदविश्वास है मैंने श्रीनगर में कहा मुझे टेलिविजन वालों ने पूछा कि स्वामी जी इस बार अमरनाद की तीर स्यातरा को सरकार ने पंदरा दिन कम कर दिया तो आपको क्या रियेक्शन देना मैंने का पंदरा दिन क्यों कम किया इसको पूरा कम कर देना चाहिए, खतम कर देना चाहिए, भूले क्यों? वो तो बरफानी बाबा है, वो तो शिवलिंग है, मैंने का वो कोई शिवलिंग वगएरा, कोई परमात्मा कोई नहीं है, वो तो साड़े तेरा जार फुट पर हमाले में पानी उपर से टपकता है, तो नीचे से बरफ ऐसे बन जाता है हम तो बूगोल में पड़ते थे स्टेलेग डाइट इस स्टेलेग माΐट बोलते हैं उसको नीचे ऑपर जो बरफ जाता आण उपर से जो नीचे लटक जाता है यह तो एक नीचरल फैनोमेना मैने का कोई इसके इश्वर परमात्मा का उतना बड़ा उसको तुम बना रहे हो शिवलिंग बरफानी बाबा उसके लिए सब साड़े तेरा जार फुट पे जाते गॉर्मेंट को इतना इंतिजाम करना पड़ता है करोडो करोडो रुपया सेना लगानी पड़ती है सुरक्षा के लिए यह सब धोखा है पाखंड है मैंने यह कह दिया मैंने यह भी कहा कि एक बार यात्रा शुरू होने से पहले वो सारा का सारा शिवलिंग ग्लोबल वार्मिंग में पिगल गया वो गायब हो गया तो गवर्नर जन्रल एस के सिन्हा गवर्नर थे वो हेलिकॉप्टर में आर्टिफीशल आइस ले करके गए और उसको बना करके ताकि भगत लोग आएंगे तो उनको सत्मूच का एक शिवजी मिलना चाहिए यह क्या है यह सरकार का काम है कुम्ब का मेला लगता है हरी द्वार में लगता है इलहाबाद में लगता है आपके पडोस नांदेड में लगता है अभी गुदावरी का भी क्या क्या मनाया लोग मर जाते हैं उसके अंदर भगदर मस्ती है मैं हर बार जाता हूं कुम्ब के मेले में पांक सो हजार लोगों को ले करके मैं पूरे यातरा निकालता हूं नारे लगाता हूं इस्तार बाढ़ता हूं कोई गंगा में डुपकी लगाने से पाप नहीं धुल सकता और गंदे नाले में आप पानी में डुपकी लगाओगे तो बिमार हो जाओगे